सबा फैंसी लेडीज वेर के साथ अपने बॉर्ड रूप को दे एक नया अंदाज सबा लेडीज वेर में आपको मिलेंगे एक्सक्लियूजू, कैजूल वेर, ओकेजिनल ड्रेसेज, ग्राइडल अटायर, पार्थी वेर वो भी प्रीमिम कॉलिटी में, बहुत ही रीजनेबल रेट्स में सबा फैंसी वेर में लेट जिस पाकिस्तानी ड्रेसेज भी अविलेबल है, अफॉर्डिबल से लेकर एक्स्विजिट एलिगन्स तक, सबा लेडीज वेर में ड्रेसेज की देन शुरू होती है, सिर्फ रुपीस टू फिफ्टी से, और अगर आपको पोफिक फिटिंग की ज़रूरत है, तो यहां आपको स्टिचिंग फैसिलिटी भी मिलेगी, यहां होल सेल, री टेल और री सेल सबी फैसिलिटी अविलेबल हैं, बागे फिर्दोस मस्जित के पीछे सबा फैंसी लेडीज वेर, भीवन्ली से सटे मुमईन आशिक हाइवे पर पिछले कुछ जिनों से रोट का काम किया जा रहा था, और आज यहां बनाया गया रोट का नया हिस्सा जमीन में धंस गया, खुश किस्मती से इस हादसे में कोई जानी नुकसान और कोई शक्स घायल नहीं हुआ, लेकिन इस तरह के काम और लापरवाही की वज़ा से यहां एक बड़ा हादिसा भी हो सकता था, भीवंडी के रेड लाइट एरिया में एक शक्स पर किया गया चान लेवा हमला, रात के दो बज़े दो लोगों में बहस हुई और धीरे धीरे विवाद बढ़ने लगा, तब ही आरूपी ने शक्स के साथ मार पीट करते हुए उस पर धारदार हतियार से हमला कर दिया और फराद हो दया, सारे मामले की शिकार पुलिस्टेशन में की गई है, फिर हाल चांच चारी है, भिवंडी के खंडू पाड़ा इससे तो ओशिन गार्डन के सामने इस रोट की गटर कुछ महीनों पहले ही नई बनाई गई थी, लेकिन आज होने वाली बालिश की वज़ा से यहां पर भी हर तरफ पानी जमा हो गया, लोगों ने सवाल उठाया कि आखिर प्रशासन किस तरह का काम करवाती है, कि महस कुछ महीनों में ही काम की असलियत लोगों को नज़र आ जाती है, विवन्डी के वार्ड नमबर एक और दो के दर्मियान में मौझूद इस इलाखे में खराब सड़कों से जन्ता परिशान है, बताया गया कि यहाँ पर भाजी मार्कित लगी होती है, जिस वज़ा से बड़ी संख्या में लोग और खास तोर पर महिलाएं मौझूद होती है, और आसपास स्कूल होने के वज़ा से छोटे छोटे बच्चों का भी आना जाना लगा रहता है, यहाँ पर किसी तरह का एक्शन नहीं लिया जा रहा, जिससे जन्ता और रहगीर परिशान है, मुंबई में जोगेश्वरी अलाके में मौझूद एक नागूरी नामक शॉप में खतरनाक आग लग गई जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वाइरल किया गया, आग के धुमे की वज़ा से आसपास की चीज़े भी नजर नहीं आ रही थी, जिस वज़ा से वहाँ मौझूद लोग खबरा गए और काफी हंगामा हुआ, आग लगने के कारण और इस से होने वाले नुकसान की खबर अब तक सामने नहीं आई है, आक्टोबर में होने वाले असेंब्ले एलेक्शन में, M.V.A की तरफ से चीफ मिनिस्टर के चहरे के तौर पर उद्धो ठाकरे को पेश किया जा सकता है, इस मामले में बयान देते हुए संजर राउत ने कहा कि बिना चहरे के एलेक्शन लड़ना खतरनाक साबित हो सकता है, साथी महराश की जनता ने पहले भी उद्धो ठाकरे का काम देखा हुआ है, और लोग सभा चुनाओं में भी जनता ने हमें बहुत सपोर्ट किया, में हादिसों की वज़ा से मौत का रेशो 38.80, यानी रोजाना साथ लोग लोकल ट्रेंड हादिसों में मारे जाते हैं, ये दुनिया भर में सबसे बड़ा मौत का अंकड़ा है, ये कहते हुए रेल्वी मैनेजमेंट के जनरल मैनेजर पर सवाल उठाए गया। मेरा रोड स्थेते की युवती ने AI की मदद से अपनी ही दोस्त को लोट लिया। आरोपी लड़की जो एचार बनी हुई थी, वो पीडित से मिलने से लगदार इंकार कर रही थी जिसे शक में आकर, पीडित युवती ने शिकायत दर्श करवाई और पुलिस ने आरोपी को गिरफतार किया। माराश में पंगंगा तालाब में डूबने से तीन लोगों की मौत हो गई। खबरों के मुताबिक इस तालाब में कपरेधूने आई लड़कियां तालाब में तैराकी के लिए गई लेकिन पानी का अंदाज अना होनी की वज़ा से वो दोनों डूबने लगी जिन्हें बचाने के लिए दो तैराकों ने भी छलांग लगाई जिनमें से एक तैराकी भ कि भी वंडी में आज इस सुबह से लगतार कम जारा बारिश हो रही है और ऐसे में हर साल की तरहाई साल ही हमें फ्लाइवर से गिरने वाले पानी की वीडियो जिजी जा रही है फ्लाइवर से टूटे पाइप की वजह से पानी डाइरेक्ट नीचे रोत पर गिरता है जिस से आने जाने वाली गाड़ियों को परिशानी होती है साथ ही मोटर साइगल सवारों के फिसलने का भी खत्रा होता है